ओम शान्ति अम्रित वेले प्राप्ति की वेला अम्रित वेले का महद्व और बाबदादा की शिक्षाएं त्रिकाल दर्शी बनू सदा अम्रित वेले से लेकर रात तक के कारे चाहे लौकिक चाहे अलौकिक सब कारे सहज और सफल हो उसकी सहज विधी क्या है? कोई भी कर्म करते हूँ तो, पहले तृकाल दर्षी बन फिर कोई कर्म करू क्यूंकि तृकाल दर्षी बन कर काम करने से, तीनो कालों का ग्यान बुद्धी में रहने से, कोई कर्म नीचे उपर नहीं होगा वैसे भी ग्यान का अर्थ ही है जो आगे पीछे सोच समझ कर कर्म करे कर्म के पहले उसके रिजल्ट को जाने वैसे नहीं जल्दी जल्दी जो आया वह कर लिया उसमें सफलता नहीं होती पहले परिणाम को सोचो फिर कर्म करो तो सदा श्रेष्ट परिणाम निकलेगा श्रेष्ट परिणाम को ही सफलता कहा जाता है ऐसे नहीं बहुत बिजी था जो काम सामने आया वह करना शुरू कर दिया नहीं जैसे बाब दादा ने श्रीमत दी है कि भोजन करने के पहले भोग लगाओ पीछे खाओ भोग लगाने का कर्म अगर नहीं करते और जल्दी जल्दी में खा लिया तो परिणाम क्या होगा याद भूलने से जो ब्रह्मा भोजन का अन का मन पर प्रभाव पढ़ना चाहिए वह नहीं होगा एक तो प्रभाव नहीं पड़ेगा और दूसरा बाब की श्रीमत ना मानने का नुकसान होगा क्यूंकि अवग्या हो गई न उसका भी उल्टा फल मिलना है अगर कर्म करने से पहले या आदत पढ़ जायेगी पहले तीनो काल सोचना है त्रिकाल दर्शी स्थिती में स्थित होकर फिर कर्म करें तो कोई भी कर्म व्यर्थ नहीं होगा साधारन नहीं होगा लौकिक में भी सफलता प्राप्त करेंगे और अलौकिक में भी सफलता ही सफलता है तो त्रिकाल दर्शी की स्मृती के स्थिती रूपी तखत पर बैठो फिर निर्ने करो की क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे करना है फिर कोई भी कर्म फल नहीं देवे यहाँ हो नहीं सकता बीज अगर शक्ति शाली होगा तो फल अवश्य मिलेगा लेकिन जल्दी जल्दी में कमजोर कर्म करते हूं तो फल भी थोड़ा बहुत मिल जाता है जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिलता तो हर कर्म की सफलता का आधार है त्रिकाल दर्शी स्थिती ऐसे नहीं सिर्फ याद रखो कि मास्टर त्रिकाल दर्शी हूं और कर्म करने के समय भूल जाओ इसे यूज करना इस आधार में कभी भी अलबेले नहीं बनू यह अभ्यास करो क्यूंकि 21 जन्मों के लिए जमा करना है एक जन्म में 21 जन्म का जमा करना है तो कितना एटेंशन देना पड़ेगा टेंशन नहीं लेकिन सदा एटेंशन रखो अलबेले पन का अब परिवर्तन करो दाता दे रहा है तो पूरा लो देने वाला दे और लेने वाला थोड़ा लेकर खुश हो जाए तो रिजल्ट क्या होगी फिर नहीं मिलेगा इसलिए पूरा एटेंशन दो आत्मा के लिए टाइम टेबल बनाओ आज समर्थ बाप अपने चारो ओर के मास्टर समर्थ बच्चों को देख रही है एक है सदा समर्थ दूसरे है कभी समर्थ कभी व्यर्थ की तरफ ना चाहते भी आकरशित हो जाते लेकिन जहां समर्थ स्थिती है वहाँ व्यर्थ हो नहीं सकता संकल्प भी व्यर्थ नहीं उत्पन हो सकता बाप दादा देख रहे थे कि कई बच्चों की अब तक भी बाप के आगे फरियाद है कि कभी कभी व्यर्थ संकल्प याद के फरियाद में बदल देते हैं चाहते नहीं हैं लेकिन आ जाते हैं विकल्पो की स्टेज को तो मेजॉर्टी ने मेजॉर्टी समय तक समाप्त कर लिया है लेकिन व्यर्थ देखना, व्यर्थ सुनना और सोचना, व्यर्थ समय गवाना इसमें फुल पास नहीं है क्योंकि अमृत वेले से सारे दिन की दिन्चरिया में अपने मन और बुद्धी को समर्थ स्थिती में स्थित करने का प्रोग्राम सेट नहीं करते इसलिए अपसेट हो जाते जैसे अपने स्थूल कारे के प्रोग्राम को दिन्चरिया प्रमार्ण सेट करते हो ऐसे अपनी मन सा समर्थ स्थिती का प्रोग्राम सेट करो तो स्वता ही कभी अपसेट नहीं होंगे जितना अपने मन को समर्थ संकल्पों में बिजी रखेंगे तो मन को अपसेट होने का समय नहीं मिलेगा आजकल की दुनिया में बड़ी पोजीशन वाले जिन्हों को आईपी या वी आईपी कहते हैं वह सदा अपने कारे की दिन्चरिया को समय प्रमान सेट करते हैं तो आप कौन हों? वह भले वी आईपी हैं लेकिन सारे विश्व में इश्वर्य संतान के नाते, ब्रामन जीवन के नाते आप कितनी भी वी आगे लगा दो तो भी कम हैं क्योंकि आपके आधार पर विश्व परिवर्तन होता है आप विश्व के नव निर्मान के आधार मूरत हो बेहत के ड्रामा के अंदर हीरो एक्टर हो और हीरे तूले जीवन वाले हो तो कितने बड़े हुए? यह शुद्ध नशा समर्थ बनाता है और देह अभिमान का नशा नीचे ले आता है आपका आत्मिक रूहानी नशा है इसलिए नीचे नहीं ले आता सदा उंची उड़ती कला की ओर ले जाता है तो विर्थ की तरफ आकरशित होने का कारण है अपने मन बुद्धी की दिंचर्या सेट नहीं करते हो मन को बिजी रखने की कला संपून रीती से सदा यूज नहीं करते हो दूसरी बात बाब दादा ने अमरित वेले से लेकर रात के सोने तक मनसा वाचा करमना और संबंद संपर्क में कैसे चलना है वा रहना है सब के लिए श्रीमत अर्थात आग्या दी हुई है एक छोटी अवग्या अमरित वेले का नियम आधा पालन करते हो उठकर बैट तो जाते हो लेकिन जैसे बाब की आग्या है उस विधी से सिद्धी को प्राप्त करते हो शक्ति शाली स्थिती होती है उठकर बैट तो जाते हो लेकिन जैसे बाब की आग्या है उस विधी से सिद्धी को प्राप्त करते हो शक्ति शाली स्थिती होती है बाबा पूछ रहे स्वीद साइलेंस के साथ साथ निद्रा की साइलेंस भी मिक्स हो जाती है बाब दादा अगर हर एक को अपने सप्ता की टीवी दिखाएं तो बहुत मज़ा देखने में आएगा तो आधी आग्या मानते हो नेमिनात बनते हो लेकिन सिध्धी स्वरूप नहीं बनते हो इसको क्या कहेंगे ऐसी छोटी छोटी आग्याएं है जैसे आग्या है किसी भी आत्मा को ना दुख दो ना दुख लो इसमें भी दुख देते नहीं हो लेकिन ले लेते हो न विर्थ संकल्प चलने का कारण ही यहा है विर्थ देख लिया सुन लिया तो दुखी हुए सुनी हुई बात ना चाहते भी मन में चलती है यह क्यों कहा यहाँ क्यों कहा यहाँ ठीक नहीं कहा यहाँ नहीं होना चाहिए विर्थ सुनने देखने की आदत मन को 63 जन्मों से है इसलिए अभी भी उस तर्फ आकरशित हो जाते हो छोटी छोटी अवग्याएं मन को भारी बना देती है और भारी होने के कारण उंची स्थिती की तर्फ उड़ नहीं सकते यहाँ बहुत गुह गती है जैसे पिछले जन्मों के पाप कर्म बोज के कारण आत्मा को उड़ने नहीं देते ऐसे इस जन्म की छोटी छोटी अवग्याओं का बोज जैसे स्थिती चाहते हो वह अनुभव करने नहीं देती आप हर एक अमरित वेले से ही अपना टाइम टेबल बनाओं की आज के दिन क्या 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 करना है जैसे शारिरिक कारेक का टाइम टेबल बना है वैसे आत्मा के उन्नती का भी टाइम टेबल बनाओं समझा इसमें एटेंशन और चकिंग कम है अब ऐसा टाइम टेबल बनाओं अमरित वेले अपने पुरिशार्थ की उन्नती का प्लान सिट करना है की आज किस विशे पर वा किस कमजोरी पर विशेश एटेंशन देकर इसकी परसेंटेज बढ़ावें हर एक अपने हिम्मत के अनुसार वह प्लान बुद्धी में रखें की आज के दिन में क्या प्रैक्टिकल में लगाएंगे और कितनी परसेंटेश तक इस बात को पुरिशार्थ में लाएंगे अपने दिनचरिया के साथ यह सेट करो और फिर रात को यह चेक करो की अपनी सेट की हुई पॉइंट को कहा तक प्रैक्टिकल में और कितनी परसेंटेश तक धारण कर सके यदि नहीं कर सके तो उसका कारण और किया तो किस किस विशेश युक्ती से अपने में उन्नती कानुभव किया यह दोनों रिजल्ट सामने लानी चाहिए और अगर देखते हो कि जो आज का लक्षे रखा था उसमें उतनी सफलता नहीं हुई वा जितना प्लान बनाया उतना प्रैक्टिकल नहीं हो पाया तो उसको छोड़ नहीं देना चाहिए हर कर्म में अपनी स्टेज शक्ती शाली है या नहीं यह चेक करू स्वयम पवर्फुल बनो उसके लिए अमृत वेले से लेकर हर कर्म में अपनी स्टेज शक्ती शाली है या नहीं उसकी चेकिंग के उपर और थोड़ा विशेश एटेंशन दो दूसरों की सेवा में या सेवा के प्लान में बिजी होने से अपनी स्थिती में कहां कहां हलका पन आ जाता है इसलिए यह वातावरन शक्ती शाली नहीं होता सेवा होती है लेकिन वातावरन शक्ती शाली नहीं होता है इसके लिए अपने उपर विशेश एटेंशन रखना पड़े कर्म और योग कर्म के साथ शक्ती शाली स्टेज इस बैलेंस की थोड़ी कमी है सिर्फ सेवा में बिजी होने के कारण स्वाक इस्थिती शक्ती शाली नहीं रहती जितना समय सेवा में देते हो जितना तन मन धन सेवा में लगाते हो उसी प्रमान एक का लाख गुर्णा जो मिलना चाहिए वह नहीं मिलता इसका कारण है कर्म और योग का बैलेंस नहीं है जैसे सेवा के प्लैन बनाते हो परचे छपाते हो टीवी रेडियो में प्रोग्राम देते हो जैसे वह बहर के साधन बनाते हो वैसे पहले अपनी मनसा शक्ती शाली का साधन विशीश होना चाहिए यह एटेंशन कम है फिर कह देते हो बिजी रहे इसलिए थोड़ा सा मिस हो गया फिर डबल फाइदा नहीं हो सकता दुआएं दो और दुआएं लो दुआएं किसको मिलती है जो संतुष्ट रहे सबको संतुष्ट करें जहां संतुष्टता होती वहां दुआएं होंगी और कुछ भी नहीं आता हो कोई बात नहीं सर्व गुण धारन करने में महनत लगती हो सर्व शक्तियों को कंट्रोल करने में महनत लगती हो उसको भी छोड़ दो लेकिन एक बात यह धारन करो दुआएं सबको देनी है और दुआएं लेनी है इसमें कोई महनत नहीं करनी पड़ेगी करके देखो एक दिन अमरत वेले से लेकर रात तक यही कारे करो दुआएं देनी है दुआएं लेनी है फिर रात को चार्ट चेक करो सहज पुर्शार्थ रहा या महनत रही और कुछ भी नहीं करो लेकिन दुआएं दो और दुआएं लो इसमें सब आजाएगा दिव्यगुर्ण शक्तियां आपे ही आजाएंगी कोई आपको दुख दें तो भी आपको दुआएं देनी है तो सहन शक्ति सामने की शक्ति स्वत आजाएगी ओम शान्ती शुक्रिया बाबा शुक्रिया झालो जो प्राम झालो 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 झालो